हेलो दोस्तों, welcome back to apps update YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा जो हमारे घर पे एम आई टी वी हो या कोई भी Android tv हो जो आप नए नए खरीदते हो तो उसमें आप कैसे आपके फ़ोन के जो नेट है उससे कैसे आप wifi connect कर सकते हो, या आपके पास जियो फाइबर है या किसी भी wifi है तो उससे कैसे टीवी पे wifi connect कैसे कर सकते हो, इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूँ आपका ही इस यूट्यूब चैनल apps update में। दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो यहाँ पे देख सकते हो मैं टीवी पे आ गया हूँ और आपको करना क्या है, सिंपली wifi connect के लिए करने के लिए सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद देखना सबसे पहले आ जाएगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, जो कि नो नेटवर्क कनेक्टेड दिखाएगा, तो इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद wifi ऑन करना है। करते ही आपके जो भी wifi है, जैसे कि मेरा आसिफ जो है फोर जी, तो ये वाला कनेक्ट करूँगा। तो ये जैसे ओपन करता हूँ तो पासवर्ड आ जाएगा। तो आपका भी जो भी मोबाइल का या जियो फाइबर का पासवर्ड होगा, पासवर्ड दे देना है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल रहा हूँ, जैसे कि देख सकते हो ये थोड़ा पासवर्ड है और अभी मैं पूरा पासवर्ड डाल देता हूँ। और डाल देने के बाद अभी मैंने डाल दिया, अभी मैं राइट करता हूँ। राइट करते ही जैसे कि यहाँ पे क्रॉसिंग देख रहे हो, इसी क्रॉसिंग में क्लिक करता हूँ। इस क्रॉसिंग में क्लिक करते ही कनेक्टिंग टू मेरा wifi का नाम आ गया है और ये देखो कनेक्टेड सक्सेसफुली दिखाया है। तो इसी तरह से आप जो है आपके Android tv हो, किसी भी कंपनी की टीवी हो, जैसे कि मेरा कनेक्ट हो चुके हैं, चाहे आपके पास एम आई का टीवी हो या सैमसंग का टीवी हो या एल जी का टीवी हो, जो भी Android tv हो, फिर आप यूट्यूब जैसे अभी मैं ओपन करता हूँ तो जैसे ये मेरा फ़ोन है, सॉरी ये मेरा टीवी है, टीवी को जैसे ओपन किया देख सकते हो यूट्यूब ओपन हो गया। तो जैसे कि अभी मैं कोई भी प्ले करता हूँ, ये देखो फुल एच डी पे प्ले हो रहा है, वो भी टीवी पे, वो भी यूट्यूब चल रहा है, ठीक है।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव प्रूफ के साथ दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप आपके Android tv पर इस तरफ से आप wifi connect कर सकते हो। अगर वीडियो से कुछ भी हेल्पफुल लगा और कुछ भी सीखने को मिला तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ऑल वाला बेल पे दबा के ज़रूर रख देना। और कोई भी सवाल करना है आप हमें Instagram पे सवाल कर सकते हो, Instagram का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दिया। अगर आपने अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं किया हो तो जल्दी से जाके Instagram पे फॉलो कर लो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।